आपदा के वक्त CM योगी हमेशा सामाजिक और व्यापारिक संगठनों से आगे आकर सहयोग की अपील करते हैं। उनकी इस अपील का असर भी जरूर देखने को मिलता है। इसका उत्कृष्ट उदाहरण बाढ़ प्रभावित लखीमपुर खीरी में देखने को मिल रहा है। दरअसल CM योगी की मंशा के अनुरूप डीएम दुर्गा शक्ति नागपाल से बाढ़ प्रभावित परिवारों को मदद पहुंचाने के लिए अभिनव पहल की गई थी, जिसके बाद से कॉरपोरेट सेक्टर, उद्यमियों, स्वयंसेवी संस्थाओं के सहयोग से दस हजार स्पेशल राहत किट तैयार की जा रही है, जिसकी कीमत करीब 45 लाख रुपए है। इसका वितरण बाढ़ प्रभावित परिवारों के बीच किया जाएगा। बता दें कि मुश्किल समय में सरकारी एजेंसियां अपने दायित्वों के निर्वहन का हर संभव प्रयास करती हैं। बावजूद इसके कभी कुछ कमियां रह जाती हैं। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सबका साथ सबका विकास के मंत्र को आत्मसात करते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सामाजिक उत्तरदायित्व से जुड़े प्रयासों में जन सहभागिता को बढ़ाने पर हमेशा बल दिया है। जिलाधिकारी दुर्गा शक्ति नागपाल के अनुसार इन दस हजार स्पेशल राहत किट के जरिए कॉरपोरेट सेक्टर, स्वयंसेवी संस्थान और उद्यमियों ने बाढ़ प्रभावित को 45 लाख की मदद दी है। बता दें कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बाढ़ प्रबंधन और जनजीवन की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए उत्तर प्रदेश के सभी बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में जिलाधिकारियों को सरकारी खाद्यान्न किट के वितरित और वितरण अलावे उद्यमियों, स्वयंसेवी संस्थानों की मदद लेने के लिए निर्देशित किया था। इस पर लखीमपुर खीरी की डीएम दुर्गा शक्ति नागपाल ने पहल करते हुए जिले के उद्यमियों, स्वयंसेवी संस्थानों से बाढ़ प्रभावितों की मदद के लिए आह्वान किया। इसके बाद संस्थाएं और उद्यमी बढ़ चढ़कर आपदा में प्रभावित लोगों की मदद को आगे आ रहे हैं। इन किट के अलावे भी बाढ़ पीड़ितों में स्पेशल किट और तिरपाल वितरण के प्रयास किए जा रहे हैं।